Welcome to my channel chef diva. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही में bell icon को प्रेस करिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हेलो एवरीवन, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं delicious nutritious soya chunk kabab यानी न्यूट्रेला के kabab. चलिए देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हमें ये soya chunks लेना है, ये 200 ग्राम है। इसमें हम हॉट बॉइलिंग वाटर डाल देंगे और इसे हम 30 मिनट्स के लिए कवर करके रख देंगे। ऐसा करने से ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। 30 मिनट्स के बाद अब हम इसे हटाएंगे प्लेट को और देखें ये हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम थोड़े थोड़े soya chunks लेकर के इसको अच्छे से इसका पानी एक्सेस वाटर ड्रेन कर देंगे। बहुत अच्छे से हमें इसे ड्रेन कर लेना है ताकि कोई भी पानी ना रह जाए soya chunks में। तो ये देखिए इस तरीके से हमने सब में पानी निचोड़ लिया था अच्छे से। अब हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और आधा क्वांटिटी का पहले हम soya chunks डालेंगे और इसे पीस लेंगे। ये देखिए ये अच्छे से पिस गया है। ऐसे ही हम और भी पीस लेंगे soya chunks. तो ये देखिए हमने सारे soya chunks अपने इस तरीके से पीस लिया। चलें अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। kabab बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये है। वन टेबलस्पून ज़ीरा लिया है हमने, इसको हमने भून लिया था और फिर कूटा। ये हमने one tablespoon black pepper powder लिया, इसको भी हमने भून के कूट लिया। ये हमने टू टेबलस्पून चाट मसाला लिया है, ये घर का है, आप चाहें तो रेडीमेड चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमने one teaspoon red chilli powder लिया है। तीन चार ग्रीन चिलीज़ लिया था, उसका हमने दरदरा सा पेस्ट बना लिया। टू टेबलस्पून लेमन जूस लिया है, टू टेबलस्पून बटर लिया है और ये टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर लिया है। ये soya chunks हैं जो अभी हमने ग्राइंड किया था। One tablespoon ginger garlic paste लेंगे। ये वन मीडियम साइज़ अनियन है जिसको हमने फाइनली चॉप कर लिया है। वन मीडियम साइज़ अनियन है ये भी, इसको हमने फ्राई किया और इसका दरदरा सा पेस्ट बना लिया। One four teaspoon orange colour लिया है और वन टीस्पून सॉल्ट लिया है। सॉल्ट आप अपने अंदाजे से लीजिएगा इधर। फाइव टेबलस्पून बेसन लिया है, इसको हमने भून लिया था। और ये हैंडफुल कोरिएंडर लिया है। तो चलें अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब हम इस मिक्सचर में सब मसाले डाल देंगे। तो सबसे पहले हमने ये ज़ीरा पाउडर डाल दिया, इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे। ये जो हमारे चाट मसाला लिया था ये पूरा डाल देंगे।
ये लाल मिर्च डाल देंगे, red chilli powder, green chillies डाल देंगे, लेमन जूस डाल देंगे। ये जो बटर लिया था ये डाल देंगे। बटर यहाँ पे हमारे kabab को और जूसी बनाएगा, तो इसे ज़रूर से डालिएगा। साथ में जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे। ये चॉप्ड अनियन जो हमने किया था ये पूरी डाल देंगे। साथ ही में ये जो फ्राइड अनियन का पेस्ट बनाया था इसको भी डाल देंगे। ऑरेंज कलर और सॉल्ट जो लिया था वो डाल देंगे पूरा। अब हम कॉर्नफ्लावर डाल देंगे ये पूरा। साथ में बेसन डाल देंगे। बेसन और कॉर्नफ्लावर kabab को बाइंड करने में काम आता है। साथ में ये कोरिएंडर भी डाल देंगे और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें कुछ भी पानी या तेल नहीं डालना है, ऐसे ही हमें मिक्स करना है। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे कवर करके 15 मिनट्स की रख देंगे। 15 मिनट्स के बाद अब हम चलें इसका सीख kabab बना लेते हैं। सीख के शेप्स बनाएंगे। तो इसके लिए हमने थोड़ा ऑयल लिया है। ऑयल अब हम अपने हाथ में लेंगे थोड़ा और इसे अच्छे से रब करेंगे अपने पाम्स में। और अब हम एक स्मॉल पोर्शन लेंगे मिक्सचर का और इसे अब हमें एक ओवल शेप देना है। तो उसके लिए हम खूब अच्छे से पहले इसको दबाएंगे हर तरफ से, ताकि ये अच्छे से हर तरफ से बाइंड हो जाए। चारों तरफ से इसे अच्छे से दबा लें। और जब ये अच्छे से आपको लगे कि इसका शेप फिक्स हो गया है, ये बाइंड हो गया है अच्छे से, तब एक स्क्यूअर लें और इसके बीच में हल्के हाथों से ऐसे डाल दें और अब हल्के हाथों से एक सीख का इसमें शेप दे दें इस तरीके से और हल्के से इसको निकाल लें बाहर ऐसे। ये देखिए क्या परफेक्ट सीख शेप बना है इसका। इसी तरीके से फिर से हम पाम में ऑयल लगाएंगे और फिर से हम एक ओवल बॉल बना लेंगे। क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लावर और बेसन डाला हुआ है तो ये बहुत अच्छे से बाइंड हुआ है। अगर आपके kabab फट रहे हों तो आप इसमें बेसन या कॉर्नफ्लावर थोड़ा और डाल दें तो ये फिर फटेगा नहीं। इस तरीके से देखिए दबा लें अच्छे से इसको और फिर हल्के हाथों से ऐसे ही निकाल लें। इसी तरीके से हमने सारे kabab अपने ऐसे फॉर्म कर लिया था सीख शेप में। अब हम एक पैन में ऑयल डालेंगे फोर फाइव टेबल स्पून और इसमें हम सारे kabab डाल देंगे अपने। और इसको पहले हम मीडियम फ्लेम पे एक साइड से पका लेंगे। जब ये एक साइड से पक जाएगा तब हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे। और हाँ, जब आप kabab डालिएगा तो मेक श्योर पहले आपका ऑयल गर्म हो जाए तभी kabab डालिएगा। इस पूरे प्रोसेस में हमारी गैस की फ्लेम मीडियम पे रहेगी।
तो ये देखें दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसको निकाल रहे हैं। दोनों तरफ से ये अच्छे से ब्राउन हो गया है। तो ये देखिए क्या ज़बरदस्त वेज सीख कबाब बन के हमारे रेडी हुए हैं। आप लोग इस रेसिपी को एक बार तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। I am sure आप सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। ये इतने अच्छे कबाब बनते हैं, खा करके आप ये बता नहीं पाएंगे कि ये नॉन वेज कबाब हैं या वेज कबाब बने हैं, ये इतने अच्छे बनते हैं। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.